हम लोग अपने लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू रखते हैं। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कल हमारे क्या ट्रेड प्लान रहे हैं जिससे हम लोग अपनी पोजीशंस को मैक्सिमम प्रॉफिट के साथ क्लोज करें, और बैंक निफ्टी के कौन से लेवल्स आपके लिए ट्रेडेबल होंगे और किस प्राइस पर, किस प्राइस एक्शन पर, किस एक कैंडल के फॉर्मेशन पर आप अपनी पोजीशन के एग्जीक्यूशन करेंगे जहां पर आपको मैक्सिमम गेन होगा। ठीक है, इन सारे पॉइंट्स को इस सेशन में हम लोग समझेंगे। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास telegram group का लिंक है, वहां से आप हमसे जुड़ भी सकते हैं। चलिए हम लोग अपनी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बैंक निफ्टी के चार्ट पर आते हैं। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होता है एज अ ट्रेडर, जब भी हम अगले दिन की तैयारी करें तो पिछले दो से तीन सेशन के प्राइस एक्शन को हमको देखना होगा। तो फ्राइडे की जब क्लोजिंग हुई थी तो वो सेशन आप लोगों को याद होगा, हम लोगों ने पहले से अपनी पोजीशन को प्री प्लान किया था कि कोई भी स्विंग लो के ब्रेकडाउन पर हम अपनी पोजीशंस को शॉर्ट करेंगे और उन शॉर्ट्स की पोजीशन में जो भी हमको प्रॉफिट आएगा दोबारा से वहीं पर शॉर्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। सेल ऑन राइज का मार्केट होगा अगर कोई भी स्विंग लो ब्रेक होता है। और जो ये एक रेंज बन रही थी, इसी रेंज पर हमारा फोकस था कि जैसे ही ये रेंज का ब्रेकडाउन होगा तो वहां पर शॉर्ट पोजीशंस बहुत अच्छी बनेंगी। तो आज प्राइस ने क्या किया ना, आपको एक गैप डाउन दिया। ठीक है, गैप डाउन देने के बाद प्राइस क्या कर रहा है, उसी रिटेस्ट करने जा रहा है और फिर डाउन ट्रेंड में मोमेंटम कर रहा है। ठीक है, अब एक एक करके हम लोग पिछले दो दिन के प्राइस एक्शन को इन डेप्थ समझेंगे कि कौन से की पॉइंट है कि कहां पर हमको सेल ऑन राइज करना है। जैसे अब दो सेशन की बहुत ध्यान से सुनिएगा जो मैं कह रहा हूं, ये दो कॉन्जिक्यूटिव सेशंस में गिरावट देखकर आपको एक बात तो समझ आ गई कि प्राइस में बिकवाली चल रही है, सेलिंग चल रही है, प्राइस जो है वीक है, कमजोर भाव है। ये तो आइडेंटिफिकेशन हुआ ट्रेंड का कि मोमेंटम किस साइड है। अब दूसरी बात जो आती है एग्जीक्यूशन, कि आप अपनी पोजीशन को लेंगे कब। ठीक है, अब डाउन ट्रेंड कितना भी हो सर, अगर आप इस बॉटम पे अपनी पोजीशन प्लान करेंगे यहां पर कि अब शॉर्ट कर दिया जाए तो उसका कोई आपके लिए अर्थ रह गया क्या? नहीं। अगर इस कैंडल के फॉर्मेशन के बाद इस बॉटम पर आप पोजीशन लीजिएगा, स्विंग हाई कैसे रखिएगा, ट्रेड आपका लेकर जाएगा। तो फिर कैसे तय किया जाए कि आपको क्या ट्रेड करना है? तो मैंने आपको बताया पिछले तीन दिन से ट्रेडिंग सेशंस का प्राइस एक्शन और लिक्विडिटी। कई लोग पूछते हैं कमेंट कर कर और कॉल करके कि ये लिक्विडिटी क्या होता है, लिक्विडिटी को हम लोग बार बार टच करते हैं लेकिन आप लिक्विडिटी को नहीं समझ पा रहे हैं कि कैंडल के ऊपर से लिक्विडिटी उठाएगा, स्विंग हाई से प्राइस गिरेगा या स्विंग लो से गिरेगा, ऐसा क्यों हो रहा है, इसका कारण क्या है। देखिए, जब आप क्लासेस में आते हैं तो वहां पर हम लोग एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं कि लिक्विडिटी कहां से ग्रैब होगी, प्राइस कहां से अपना लास्ट स्विंग लो ब्रेक करेगा या नहीं करेगा, किस कंडीशन में करता है, ठीक है, मोमेंटम को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, कब प्राइस में स्ट्रेस, वो तो मैंने आपको क्लास में सिखाया, यहाँ पर हर सेशन में हम लोग सीख रहे हैं कि यहाँ पर प्राइस में ये स्ट्रेस था कि आपने पूरी रिकवरी भी की और रिकवरी के बाद भी खरीदारी नहीं आ रही है, हायर हाइज के फॉर्मेशंस बड़े नीचे लग रहे हैं।
तो प्राइस को क्या करना होगा, लिक्विडिटी ग्रैब करना। यही आपका क्वेश्चन था। तीन चार लोगों ने कॉल किया और फिर बताया कि ये लिक्विडिटी का कॉन्सेप्ट नहीं समझ आता है सर कि कहाँ से लिक्विड होगा और कहाँ से मोमेंटम ट्रिगर होगा। देखिए लिक्विडिटी से ही मोमेंटम आता है, इस वजह से ये आपके लिए बड़ा ज़रूरी कॉन्सेप्ट हो जाता है। एक बात समझिए, लिक्विडिटी ज़रूरी है प्राइस में मोमेंटम लाने के लिए, तेजी लाने के लिए। अब तेजी का मतलब ये नहीं कि सिर्फ ऊपर ले जाने के लिए, नहीं, मोमेंटम में तेजी लाने के लिए। गिरावट तेज करे तो तेज हो, अब ट्रेंड आए तो तेज हो, उसके लिए लिक्विडिटी ज़रूरी है। लिक्विडिटी मतलब हाई एग्जीक्यूशन ऑर्डर्स, कि जहां पर सबसे ज्यादा ऑर्डर प्लेस किए गए होंगे जिस रेंज में, अगर प्राइस उस रेंज को टच करेगा तो वहां से सबसे तेज से इंपैक्टफुल बाइंग आएगी या सेलिंग आएगी। कैसे समझा जाए, एक सिंपल एग्जांपल से समझिए। देखिए इस फोर्स को समझिए, ये स्लाइड है सर, एक चढ़ाई है सर आपके लिए इस तरीके से ऊपर, ठीक है। यहां पर मैं आपके लिए एक दीवार बना रहा हूं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मैं आपको एक बॉल देता हूं आपके हाथ में और आपको यहां खड़ा कर देता हूं और बोलता हूं कि धीरे-धीरे करके आपको इस दीवार तक बॉल को ले जाना है और ये जो दूरी है वो आपका वन किलोमीटर है और रखना नहीं है, फेंकते हुए जाना है, बार-बार ऊपर की तरफ आपको फेंकना है इसको। तो क्या होगा, जितना आपकी क्षमता होगी उतनी तेजी से आप ऊपर की तरफ इसको फेंकेंगे और मान लेते हैं एक 200 मीटर हायर साइड पहुंचा, ठीक है, 200 मीटर ये हायर साइड पहुंचा, तो आप यहीं खड़े वेट थोड़ी ना करते रहेंगे। आप क्या करेंगे, उतनी देर में आप थोड़ा सा 100 मीटर का डिस्टेंस कवर करेंगे, आगे खड़े हो जाएंगे आकर, और जहां आपकी क्षमता से जहां तक इसका इंपैक्ट हो सकता था वहां तक ये चल के गई। और फिर ये तो स्लाइड है ना, तो यहां रुकेगी तो है नहीं, फिर लौट कर आपके पास आएगी। तो अगर आप उसी स्टेज पर खड़े रहे, उसी स्तर पर खड़े रहे, तो बॉल को दोबारा लौट कर वहीं आना है और आपको फिर वहीं से फेंकना पड़ेगा। तो क्या पता आप पिछली बार जितना पावर लगा पाइएगा या नहीं लगा पाइएगा, उतनी क्षमता से फेंक पाइएगा या नहीं फेंक पाइएगा। तो आपकी जो एबिलिटी है वो लिक्विडिटी है, आपकी जो क्षमता है, इसी को हम प्राइस में लिक्विडिटी बोल रहे हैं। कैसे? अगर आपने ये डिस्टेंस कवर अप नहीं किया, इसका मतलब क्या है, अब आप दोबारा इसी जगह बॉल को रिसीव करेंगे, चाहे आप कितना भी ऊपर फेंक लें। और अगर आपने इस डिस्टेंस को कवर किया तो जब दोबारा यहाँ पे बॉल लौट कर आएगा, आपकी बार आप 150 मीटर भी आगे फेंकेंगे तो 100 मीटर लौट कर आया तो भी आपने 50 मीटर का यहाँ पर क्या ले लिया, मार्जिन ले लिया कि नहीं ले लिया। जब तक प्राइस यहाँ से, सॉरी, बॉल फिर से लौटेगा तब आप फिर आगे आके खड़े हो जाएंगे। ऐसे करके ही आप आगे बढ़ पाएंगे। तो बॉल क्या कर रहा है, आप एक बार उसको आगे फेंकते हैं और फिर आगे बढ़कर आते हैं और फिर वहां से दोबारा फेंकते हैं, फिर आप आगे बढ़कर आते हैं जब तक बॉल आगे जाता है वहां से दोबारा फेंकते हैं, फिर आगे बढ़कर जाते हैं वहां से दोबारा फेंकते हैं। तो आपका ये जो पुश, बॉल को पुश करने का तरीका ये क्या है, ऊपर की तरफ आप बढ़ते ही जा रहे हैं और कब तक बढ़ेंगे, जब तक आप इस दीवार को टच नहीं कर देते तब तक। इसी तरीके से मोमेंटम है।
किसी ने सौ रुपए पर बिकवाली की, प्राइस पचानवे तक आया। अब सौ रुपए पर बेचने वाले ट्रेडर्स का जो कमांड था, प्राइस में जितना उन्होंने सप्लाई दी थी, उसके इंपैक्ट से जितना भाव गिर सकता था गिर गया सर। अब प्राइस और गिरने के लिए क्या चाहिए, और बिकवाली चाहिए। तो अगर यहाँ पे बड़े खरीदार हुए वो तो प्राइस को सौ तक ले जाएँगे। तो सेलर क्या करेंगे ना, अपने रेजिस्टेंस को शिफ्टिंग करेंगे। रेजिस्टेंस शिफ्टिंग के कॉन्सेप्ट को अगर आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके बताइए कि रेजिस्टेंस शिफ्टिंग कैसे होती है, वो आपको सीखना है। उसके लिए मैं कल दोपहर का एक डेडिकेटेड सेशन आपके लिए कर दूँगा कि रेजिस्टेंस शिफ्टिंग का कॉन्सेप्ट कितनी बेहतर तरीके से आप intraday में ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अब सौ रुपए के सेलर खड़े होकर आ गए सत्तानवे रुपए पे, तो प्राइस क्या किया, सत्तानवे तक गया, फिर से इन, इनकी फोर्सफुल सेलिंग उठाई, अब की बार गिर के नब्बे तक आया है। फिर से प्राइस गया तो अब नब्बे पे आके ये लोग खड़े, पचानवे पे आके खड़े हो गए, तो पचानवे पे प्राइस ने टच किया, अब नीचे आ गया। तो ये जितना रेंज है, क्योंकि ऊपर बेची गई चीज का एक इंपैक्ट जो होगा वो निचले स्तर पर आकर खत्म हो जाएगा। जैसे आज के सेशन और कल के सेशन में बात की जाए सर, ठीक है, आज के सेशन और दो सेशन कल के सेशन में बात की जाए, मॉर्निंग में प्राइस ने क्या किया, गैप डाउन किया। तो गैप डाउन करने पर अगर कोई सौ रुपए पे चीज ट्रेड कर रही थी और मैं सोच रहा हूं मुझे इसको बेचना है, सेल करना है सर, बाजार खुलते ही आप उसका भाव मुझे दे रहे हैं सत्तानवे रुपया, मैं बेचूँगा क्या? नहीं बेचूँगा। आप सस्ते भाव पर मुझसे बिकवाना चाह रहे हैं, मैं क्यों सेल करूं? नहीं करूंगा, वेट करूंगा। किस बात का? आप अब, अब आकर दोबारा मुझे सौ रुपए अगर बेचने का मौका देंगे जरूर बेचूँगा, ठीक है। तो प्राइस ने क्या किया, गैप डाउन किया, और गैप डाउन करने के बाद प्राइस क्या करे, निचले स्तर डाउनफॉल की तरफ बढ़े। तो प्राइस ने पहली कैंडल यहां पर ओपन होने के बाद क्या किया, यहां तक गिर कर आया। अब मोमेंटम पता है कि पिछले दिन की सेलिंग का इंपैक्ट इतना ही है कि प्राइस यहां तक आ सकता है, तो आपको क्या करना होगा, पिछले दिन के स्विंग लो के पास से आपको या स्विंग हाई के पास से सप्लाई उठानी होगी, या कोई आपको सपोर्ट एरिया जो ब्रेकडाउन हो गया हो उसको रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कराना होगा। तो प्राइस ने क्या किया, सबसे पहले हायर साइड मोमेंटम किया, और ये लो क्या है बताइए, तिरपन चार सौ बीस, और प्राइस कहां तक चलकर गया, तिरपन सात सौ अठारह, तीन सौ पॉइंट का मोमेंटम किया पांच मिनट की कैंडल में। और क्या करने गया, ये जो रेजिस्टेंस एरिया है, ये जो जिस रेंज के ऊपर ये मोमेंटम रुक रहा था, प्राइस इसको बायर्स रोक रहे थे, इन्हीं बायर से एग्जिट कराया, टच करा के फिर मोमेंटम लिया। अब प्राइस क्या कर रहा है देखिए, इनका इंपैक्ट यहां पर खत्म हुआ, अब यहां पर गिरावट धीमी हो गई, तो जिन लोगों ने यहां बेचा अब वो दोबारा बेचने कहां आएँगे, निचले स्तर पर आएँगे। तो आज के लेवल के स्विंग हाई क्या है, ये तिरपन तीन सौ पचास, और आपके लिए ये रेंज हो गया तिरपन चार सौ, इस तरीके से, ठीक है। तो प्राइस दोबारा जाए, इसको टच करे या इसको टच करे, फिर गिरेगा। तो इसको हम बोलते हैं लिक्विडिटी। अब समझ आ गया लिक्विडिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, कि जहाँ से दोबारा प्राइस को इंपैक्ट करने के लिए फोर्स किया जाएगा, अप ट्रेंड के लिए किया जाए या डाउन ट्रेंड के लिए किया जाए, जहाँ से प्राइस में मोमेंटम ट्रिगर होगा उसको हम लिक्विडिटी रेंज बोलते हैं। इसको आइडेंटिफाई करने के बहुत सारे तरीके हैं। अभी हम लोग बेसिक से क्लासेस में स्टार्ट कर रहे हैं प्राइस एक्शन को, जो लोग सीखना चाहें तो वहां पर आकर आप लोग इनरोल कर सकते हैं, जैसे ही आपकी इच्छा है। चीज़ें मैं आपको प्राइस एक्शन तो यहाँ भी सिखा रहा हूँ, बेसिकली हेजिंग को सीखने के लिए अगर आप आना चाहें तो ज़रूर आइए, ठीक है। समझिए, अब प्राइस यहाँ पर अगर दोबारा लिक्विडिटी लेने जाएगा तब मोमेंटम डाउन साइड करेगा। अब मुझे लगता है कि लगभग लगभग सभी को क्लियर होगा कि लिक्विडिटी को पहचानते कैसे। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कल के लिए हमारे ट्रेड प्लान क्या होंगे। मुझे उम्मीद है लिक्विडिटी में आपको कोई, कोई भी तकलीफ नहीं हो गई, रह, रह गई होगी, बेसिक सभी का क्लियर होगा। तो अगर आप दो ट्रेडिंग सेशन का ये मोमेंटम देखेंगे तो आपको समझ आएगा प्राइस का एग्रेसिव डाउनफॉल तब होता है जब पहले, पहले पांच मिनट या दस मिनट की कैंडल के लो ब्रेक होते हैं। ध्यान से सुनिए, मैंने कहा ए आज और कल के सेशन में जो कॉमन मोमेंटम के लिए है वो दो बातें हैं। पहली बात ये कि जब मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल के लो ब्रेक होते हैं तब मोमेंटम सबसे शार्प होता है। जैसे पिछले सेशन की अगर बात की जाए तो प्राइस ने क्या किया, एक पहला कैंडल बनाया और उसके ऊपर जब तक बना रहा तब तक कोई मोमेंटम नहीं था। प्राइस उस बॉटम के पास आके भी रुका रहा, लेकिन जब बारह बीस बारह पच्चीस के पास ये लो ब्रेक हुए तो प्राइस ने मोमेंटम किया और आप देखिए तो चौवन एक सौ अस्सी के पास से जो लो लग गए तिरपन चार सौ, चार सौ चालीस, आठ सौ चालीस के, एक सिंगल मोमेंटम है ये आपका मोमेंटम। आज की पहली कैंडल इस तरीके से, ठीक है, और इस तरीके से कैंडल जब प्राइस ने जैसे ही ये लो ब्रेक किया तो आपने देखा तिरपन चार सौ का प्राइस जो लो लगा गया तिरपन एक सौ। तो आपको डाउन साइड ट्रेड एग्जीक्यूशन कब करना है? अगर पहली पांच मिनट की कैंडल के हाई लो के अंदर प्राइस ट्रेड कर रहा है तो आपको क्या करना है, वेट करना है, कोई मोमेंटम नहीं मिलेगा। अगर प्राइस इस कैंडल के हाई ब्रेक कर दे तो पिछले दो ट्रेडिंग सेशन का जो डेटा है वो बताएगा कि आपकी ट्रैपिंग की संभावना सबसे अधिक है, तो पांच मिनट की कैंडल के हाई ब्रेक होने के बाद कभी आप लॉन्ग नहीं करेंगे कल के सेशन के लिए। तो आपका पहला ट्रेड प्लान क्या है कि पहले पांच और दस मिनट की कैंडल के हाई लो मार्क कीजिए और जब तक उसके लो ब्रेकडाउन प्रॉपरली नहीं हो रहे तब तक आप शॉर्ट नहीं करेंगे। जैसे ही उसके लो ब्रेकडाउन होंगे तब आप शॉर्ट करेंगे, पहली बात। दूसरी बात, प्राइस में अभी सेल ऑन राइज नहीं है। सेल ऑन राइज को देखिए, सेल ऑन राइज को हम लोग इस तरीके से बोल देते हैं कि अगर बाजार गिर रहा है तो जब भी प्राइस अपना सर उठाए उसको बेच दीजिए। अगर कोई प्राइस डाउन ट्रेंड में है तो जब भी वो थोड़ा सा ऊपर चल के आए किसी भी स्विंग हाई के पास उसको शॉर्ट करने की कोशिश कीजिए। ये एक सिंपल ट्रेड प्लान होता है, ठीक है। लेकिन अभी का प्राइस कहने के लिए सेल ऑन राइज है, लेकिन एक्चुअल मोमेंटम मिल रहा है ब्रेकडाउन के बाद। ब्रेकडाउन के बाद कैसे सर? अगर कोई सपोर्ट एरिया intraday का ब्रेक होगा या प्रीवियस ब्रेक होगा तो वो ब्रेकडाउन के बाद जो मूवमेंट है वो बड़ा इंपैक्टफुल है। जैसे हमारे लिए सपोर्ट एरिया क्या होता है बताइए? सबसे सिंपल होता है जो बिल्कुल आसानी से समझा जाए वो होता है प्रीवियस डे लो और resistance area previous day high. सबसे बड़ी लिक्विडिटी आज के लिए आपसे पूछी जाए तो कहां है? इस कैंडल के रेंज में, इस कैंडल के रेंज में। प्राइस ने जब यहां से रिकवरी किया तो इसी कैंडल के आसपास से यहां से सप्लाई उठाकर दोबारा तिरपन तीन सौ अट्ठावन से जो लो लगाए बावन नौ सौ सत्तर। तो इसी रेंज में आपकी सबसे बड़ी प्रीवियस डे हाई क्या है? रेजिस्टेंस। और प्रीवियस जब कल बाजार खुलेगा तो आज के डे के current day high current day low कल के लिए क्या हो जाएंगे? Previous day high previous day low. तो यही आपके लिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह काम करेंगे। तो आप इनको मार्क करेंगे सबसे पहला।
सबसे पहले इसकी मार्किंग करेंगे। मार्किंग के बाद आप क्या करेंगे, अगर प्राइस कल के सेशन में गैप डाउन करे जैसे आज किया, तो तुरंत खुलते ही देखिए डिस्काउंटेड प्राइस पे कोई शॉर्ट करेगा क्या नहीं, प्राइस में पहली पांच मिनट की कैंडल के फॉर्मेशन होने दीजिएगा। अगर उसके हाई ब्रेक होते या वही कैंडल इसको टच करे आज के डे लो को, फिर वहां से रिजेक्शन ले, जैसे आज क्या किया, प्राइस ने गैप डाउन किया, इस प्राइस को टच किया जो सपोर्ट एरिया के पास था, फिर आकर आज के डे लो ब्रेक किए। तो प्रीवियस सेशन में क्या हुआ था, प्राइस ने क्या किया था, कॉस्ट के पास ओपन हुआ गया, प्रीवियस डे हाई के पास से सप्लाई उठाई, सॉरी करंट डे हाई से सप्लाई उठाई, और जैसे ही लोग ब्रेक किए वहां से मोमेंटम ट्रिगर किया। सेम प्राइस का रिपीटेशन आज किया गया है कि नहीं किया गया है, ठीक है। इसी प्राइस के साथ हमको आगे जाना है। कल का हमारा ट्रेड प्लान भी यही है कि प्राइस अगर गैप डाउन करेगा तो जब तक किसी एक अच्छे लिक्विडिटी रेंज से वहां से लिक्विडिटी ग्रैब नहीं करेगा तब तक तो मोमेंटम आएगा नहीं, तो प्राइस रिटेस्ट करने आए प्रीवियस डे लो को। अगर प्राइस इसी रेंज में कहीं थोड़ा सा गैप अप करके या कॉस्ट के पास ओपन हो रहा है तो पहले पांच और दस मिनट की कैंडल जो भी बनती है उसके हाई लो मार करके बैठेंगे और प्रीवियस डे लो मार करके बैठेंगे। अगर कल की पहली पांच मिनट की कैंडल का लो और आज के लो में एक नॉर्मल सा डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं, तो प्रीवियस डे लो ब्रेकडाउन पर ही शॉर्ट करेंगे, पहली कैंडल के लो ब्रेकडाउन पे शॉर्ट नहीं करेंगे, वो ट्रैपिंग हो सकती है, ठीक है। दूसरी बात, सपोर्ट एरिया के ब्रेकडाउन के बाद मोमेंटम अच्छे मिल रहे हैं। पिछले दो सेशन से लगातार हमको यही देखने को मिल रहा है कि सपोर्ट एरिया जब भी ब्रेक हो रहा है तो प्राइस में कोई ट्रैपिंग नहीं है, किसी तरीके का कोई भी आपके लिए ट्रैप नहीं किया जा रहा है। ये ब्रेकडाउन हुआ, बिल्कुल शार्प मोमेंटम, पहली कैंडल का लो ब्रेकडाउन हुआ, शार्प मोमेंटम, प्राइस ये लो ब्रेक कर रहा है, यहां से भी आपका कोई असर नहीं जाएगा, थोड़ी बहुत गिरावट होगी लेकिन प्राइस आपको कुछ ना कुछ देकर ही जाएगा, ठीक है। तो कल अगर बैंक निफ्टी थोड़ा सा गैप अप करे, गैप अप करने के बाद पहले पांच मिनट की कैंडल के हाई लो मार्क कीजिएगा, जब वो ब्रेकडाउन हो तो वहां शॉर्ट कीजिएगा। अगर प्राइस कॉस्ट के पास ओपन करे और पहली कैंडल का लो और प्रीवियस डे लो लगभग नियर अबाउट है तो प्रीवियस डे लो ब्रेक होने के बाद आप शॉर्ट करेंगे। अगर प्राइस गैप डाउन करे तो प्राइस को रिटेस्ट करने दीजिएगा प्रीवियस डे लो के पास, और जब उसके बाद पांच मिनट की लो ब्रेक करेगा तब आप शॉर्ट करेंगे। अच्छा हाँ, प्राइस जब भी अपने रेजिस्टेंस एरिया के पास लास्ट स्विंग हाई के पास जाकर एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल का फॉर्मेशन करेगा, वहां भी आप अपनी पोजीशन को शॉर्ट करेंगे स्विंग हाई के स्टॉप लॉस के साथ। ये आपके लिए कल सेल ऑन राइज के सारे ट्रेड प्लान है और कोई भी ट्रेड प्लान लॉन्ग के लिए नहीं है, इस बात को ध्यान रखिए। लॉन्ग करने से अभी हमको बचना है कब तक, जब तक कॉन्जिक्यूटिव दो घंटे की क्लोजिंग प्रीवियस डे हाई, आज का हाई क्या है तिरपन सात सौ, इसके ऊपर जब तक कॉन्जिक्यूटिव दो घंटे की क्लोजिंग नहीं मिलेगी और उस दो घंटे की क्लोजिंग के हाई ब्रेक नहीं हो जाएंगे पांच या दस मिनट के टाइम फ्रेम पे, जब ये ब्रेक होंगे तब मोमेंटम के लिए जाएंगे। जब तक ये ब्रेक नहीं हो रहे हैं, दो मिनट की दो घंटे की कैंडल क्लोज नहीं हो रही है, तब तक हम लोग किसी बाइंग पोजीशन को प्लान नहीं करेंगे, ना सपोर्ट के पास ना रेजिस्टेंस के पास, सिंपल।
वीक मार्क मार्केट है तो हमको क्या करना है, वन टाइम वन माइंडसेट। बिकवाली के परिप्रेक्ष्य से आप काम करेंगे तो बहुत बेहतर आपको परिणाम मिलेंगे। मैक्सिमम ट्रेडर जो अभी ट्रेड कर रहे हैं वो एट ई एम हाई के साथ अपनी पोजीशंस को बनाते हैं सर। एट ई एम हाई के पास जब भी प्राइस राइज करके उसके पास आ रहा है वहां पे शॉर्ट कर रहे हैं। यही ट्रेड प्लान सबसे सिंपल है और आसान भी है। मैं आपको यहाँ पे बताऊं कैसे, मैंने इसके लिए सेशंस भी कई सारे किए हुए हैं, जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है उसको देख सकते हैं जाकर। यहाँ पर आइए, एट का एवरेज रखिए, एट का एवरेज रखिए, शॉर्ट करना है तो क्लोज से सोर्स को ले आइए हाई पर और सिंपल इस तरीके से बना दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर जब भी प्राइस इसको ट्रिगर कर रहा है, इसके नीचे आ रहा है स्विंग हाई का एसएल शॉर्ट, ट्रिगर कर रहा है नीचे आ रहा है स्विंग हाई का एसएल शॉर्ट, ट्रिगर कर रहा है नीचे आ रहा है स्विंग हाई का एसएल शॉर्ट, ट्रिगर कर रहा है नीचे आ रहा है स्विंग हाई का एसएल शॉर्ट। जितनी बार ये पोजीशन बनाने का मौका मिल रहा है प्राइस आपकी सिंगल एसएल हंटिंग नहीं करता है, एक बार भी आपका स्टॉप लॉस हंट नहीं करता है, ठीक है। तो इसी तरीके से अपनी पोजीशन को ट्रेड करना है। जैसे ही पांच मिनट के कैंडल के लो ब्रेक हो तो सेल ऑन राइज पर एट ई एम हाई से भी आप अपनी पोजीशन के राइट एग्जीक्यूशन एंट्री अपनी परफेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद भी अगर आपको इस सेशन में कोई डाउट रह गया हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं रेजिस्टेंस शिफ्टिंग क्या होती है उसके लिए भी कमेंट सेक्शन में आप आप लोगों के लिए ओपन है, वहां से आप सीख सकते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक मिल जाएगा, वहां से जुड़ सकते हैं। शुभ रात्रि, धन्यवाद।